जै स्री कृष्णा राधे राधे कई बार ऐसा होता है हमें पता नहीं चलता हमारे उपर तंत्र क्रियाएं की गई है और जीवन में मुश्कले हैं कि कम ही नहीं हो रही तो ऐसे में सोचने पर विवस होना ही पड़ता है आखिर ऐसा क्यों हो रहा है तो आज हम आपको जादू टोने तंत्र क्रिया अगर किसी ने किया है आपके उपर तो इसके कुछ लक्षन होते हैं अगर ये लक्षन आपसे मैच करता है तो इस तंत्र क्रिया से बाहर कैसे निकले इसके भी आपको रास्ते बताएंगे तो जैसे सकात्मक उर्जा होती है उसी तरह नकात्मक उर्जा भी होती है अगर पॉजिटिविटी है तो निगिटिविटी है देवता है तो असुर भी है उसी तरह इस ब्रहमांड के अंदर दो ही ताकत कारे करती है और वो ताकत जब निगेटिव चीजें बढ़ जाती है तो आपके जीवन में परिसानिया आ जाती है क्योंकि बुरा करने के लिए किसी का लोग दानवों की मदद लेते हैं और ये काफी सकती साली भी होते हैं हलांकि देपताओं को परिसन करना थोड़ा मुस्किल है पर दानव जल्दी परिसन हो जाते हैं जल्दी इसके परिणाम देने लगते हैं कुछ ऐसे लक्षन होते हैं जिससे आपको पहले ही पता चल जाता है कि बुरी नजर लगी है तो चलिए सबसे पहले तो ये कहा जाता है कि अगर बुरी नजर लग जाए तो कई तरह की मुसीवतें बिन बुलाए महमान की तरह आ जाती है लक्षन क्या है नजर दोस लगने से ब्यक्ती को हर छेतर में निरासा मिलती है ग़वराहत की समस्या होती है और कई अंचाही घटनाएं भी होनी लगती है यहां तक कि वो हमेशा ठका हुआ रहता है, मसूस करता है, बार बार बिमार पड़ जाता है सर में हमेशा दर्द बना रहता है, गवराहत की समस्या परिसान करती है और नजर दोस के कारण नींद की समस्या भी हो जाती है घर में हमेशा जगड़े लड़ाई कलहकलेश के बातावरन हो जाते हैं अगर किसी ने कुछ तंत्रक्रयाय टोना टूटका किया है आपके उपर तो अगर व्यपार में नजर लग जाए तो आपको आए दिन नुकसान होने लगता है आपका काम धंदा ठप पर जाता है और अगर बच्चे को बुरी नजर लग जाए तो कुछ खाता पिता नहीं कैसे आप जानेंगे आपके उपर घर्शों की पिड़ा है या फिर किसी ने कुछ करवाया है आज हम आपको यही बताएंगेmaz लग जानेंगे आपके उपर काला ज्यादू हुआ है और निगेटीव एनरजी किसी ने करवाया है आपके उपर पढ़ाऊ छोड़ दिया है या फिर आपके ऊपर किसी तरह का कोई गरहों की पिडा है, तो सबसे पहले तो ज़ादू टोना होने के लक्षन सबसे पहले मन मस्टिक्स पर असर करते हैं। अगर आपके उपर जादू टोना हुआ है तो मानसिक रूप से आप औसांत हो जाएंगे इसका मतलब बार बार बेवज़ा की चीजों में दिमाग जाएगा मन बेचैन रहेगा बेवज़ा उल्जने होंगी आप पूरी तरह से दिमाग का उप्योग नहीं कर पाएंगे क्यों खाने पीने की बस्तू में मिला कर लोगों को खिला पिला देते हैं और लोगों को एहसास नहीं होता जब मन में उथल पुथल मस्ती है तो समझ में आता है कि कुछ बुरा हुआ है तो दूसरा यह है कि बेवज़ा आपके घर में ज़गड़े बढ़ जाएंगे आप लोगो पर लोगों ने क्रिया करवा दिया और के घर परिवार पर ठोभी खर्वी जादुरा एक सकम थायरो हो जाता है फ्राइम हो जाए नहीं है कि आप खास करें कोई बार बार है कि कवगा है कोई पक्षी है महने दो महने में मरावा मिल जाए तो इसका मतलब आपके ऊपर किसी ने प्रचंड जादू टोना टोटका करवा के रखा है निगेटिव ताकत की वजह से ऐसा हो रहा है अब जादू टोना होने पर व्यक्ति को कटा कटा महसूस करता है दुनियादारी सहसे लोगों को मतलब नहीं होता अकेला रहता है खोया रहता है सांत है अपने बाते करेंगा अपने रोए गाइसे बोलेगा पता ciao कि great मन की बेचेनी उसे बाहर बाहर मारती है तो ऐसा लक्षन भी बताता है कि आपके उपर जादू टोना किया है अगर आपके घर परिवार भी कोई ऐसा बेक्ति ऐसा कर रहा है तो समझ लें उसके उपर किसी ने कुछ किया है, कुछ खिला दिया है चाय, कॉफी, पानी के सारे ही सही पर खिला दिया है अगर आपको एहसास हो कि आपके पीछे कोई है इसका मतलब भी यही होता है कि सच में कोई होता है बले आपको ना दिखे आपको खाना खा रहे हैं आपको लग रहा है जैसे आपके आसपस कोई बैठके खा रहा है आपको दीख नहीं रहा है लेकिन आपको ऐसा हिसास होता है कोई है इसका मतलब है कुछ न कुछ है ऐसी नेगेटिव एनरजी जो आपके पास है आपके लिए ये सही नहीं है कुछ लोग रात में सपने में देखते हैं कि कोई आपको बुला रहा है ये भी सही नहीं माना जाता है क्योंकि इसका मतलब है कि प्रचंड तंत्र क्रियाएं आपके उपर हुई है तो ऐसे में आपको तुरंत इन चीजों से बाहर निकलने के लिए पुजापाट घर में करवाना चाहिए किसी खास हिस्से में सर में हमेशा दर्द रहे या कोई सरीर में दर्द रहे तो इसका मतलब भी होता है कि किसी ने किसी कुछ आपके उपर किया है सरीर के कुछ खास हिस्से नीचे पैट में मैं फिश्ट ढर्ड महसूस हो। डॉक्ट पास जाने से भी आपको इसका इलाज ना मीले। खासकर नाभी के नीचे दर्द हो लो कि प्रॉब्लम बताता है गरमें आपके घर में जा sorus कर दिखता है कई बार होता है आपकी सगाई भी नहीं होती, साधी नहीं होती, घर के अंदर कोई बाल काट कर ले जाता है, तो ऐसे कोई कपड़ा चोरी कर लेता है, तो जादू टोना के असर से घर में मांगली कारे नहीं होते, बिवा नहीं होना, बच्चे संतान प्राप्ती नहीं होना, ये सब जादू टोने का असर होता है लाग कमालो लाग बचत कर लो पर पैसे नहीं बचेंगे दवाईयों में खर्च इधा उधर खर्च तो इसका भी मतलब है कि आपने आपके ऊपर किसी ने तंत्र मंत्र से आपके जीवन की जो आपका एक तरक्की का रास्ता है इसको बांद दिया है किसी ने बड़ा पत्थल बांद कर पानी में डाल दे तो इस कहते हैं इसे सरीर काम नहीं करता स्वास्ट लगातार गिरता जाता है सरीर को बांद देते हैं लोग तो स्वास्ट में बारबर परिसानीय आती है अगर आप रात में सपने डराबने देखते हैं तो भी इसका मतलब होता है किसी ने जादू टोना आपके उपर किया है तो इन तंत्र मंत्र क्रियाओं से बाहर निकलने के लिए एक खास परियोग हम बताएंगे जिसका कोई काट नहीं है आप इस परियोग को कर लेते हैं तो आपका तंत्र मंत्र क्रिया आपके उपर किसी ने किया है वो समाप्त हो जाएगा तो ये तो समाने लक्षन है लेकिन जैसे कई बार हमने कहा कि कुछ आपको लगे का किसी ने आपको आवास दिया पर कोई होता नहीं है इसलिए कहा जाता है कि दिन हो या रात किसी के भी एक बार बुलाने से जवाब नहीं देना चाहिए आप उठकर जा सकते हैं पर जवाब ना दे जब तक कि बैक्ती दोबारा आवाज ने दे क्योंकि नकात्मक उठ जाए एक ही बार आवाज देती है दोबार नहीं देती इसलिए जब भी आपको कभी ऐसा महसूस हो तो आप सतर्क रहें और संभल के रहें रात में अगर ठीक से नीद नहीं आते बार बार आँखे खुलती है कुछ सुनाई देता है तो भी ये इसका मतलब है आपके घर में कुछ न कुछ गरबर तो है यहां पर बहुत ज़्यादा परिसानी होती है क्योंकि ऐसे में आपको तुरंद इसकी सांती करानी चाहिए अगर आपका नौकरी छूट गिया है बिजनस ना चले तो पूरी तरह से आपके वेबसाइट को लोगों ने बान दिया ऐसा समझना चाहिए कई बार तो पडोसी भी ऐसा करते हैं आप जॉब करते हैं आपके साथ काम करने वाले लोग भी करते हैं इस तरह की चीजें होती है अगर आपके बिमारी डॉक्टर को समझ में ना आए सरीर सूखने लगे तो इसका मतलब भी यही होता है कि तांत्रिक क्रिया लोगों ने कराए इसे में तांत्रिक इलाज किये जाते है अब कई बार लोगों को पता नहीं चलता लोग सोचते हैं कुछ बीमारी है पर ये बीमारी नहीं होती पिचास की बात होती है क्योंकि सरीर पर इसका अफर पढ़ता जाता है प्रान नहीं निकलता लेकिन सरीर को बेजान कर देता है आपको रात में सोते हैं आपको लगता है जैसे आपका सरीर रोज कोई दबा रहा है आपको सिर्फ एहसास होता है पर ऐसा होता नहीं आप प्रयास करें लेकिन कोई लगता है आपको बार बार जैसे गला दबा रहा है यह सभी चीजें अनुहब हो तो इसका तुरंत आप तांत्रे के पास इलाज करा लें सरीर में चुहन का एहसास चलन का एहसास होना भी दुस्मन पुतला मारन प्रयोग करता है तो ऐसा महसूस होता है पैरों के अंदर जैसे कील चूब रहा है अगर आपको जरासा भी ऐसा हैसा होता है तुरंत आप इसका भी आप कोपाई करना चाहिए क्योंकि घर में जब काली साइयां आता थो बीमारियां परिसानियां हर तरह से बैकिती को तबाह कर देता है आपके घर में लगा तैल सी का प्था बार बार सुख रहा है तुरंत सांति कर वाइं क्योंकि ये जादू डूना का ही लगचन है अगर आपके घर में अच्छा-खासा इंसां है अचानक से मौत हो जाए ये भी संकेत बताता है कि किसी ने कुछ करवाया है तभी ऐसा हो रहा है कोई जानबर है अचानक मर जाए ये भी संकेत देता है कि काला साया आपके जीवन में है अगर आप एकदम से निरासाबादी से पीडित है यानि मन में हमेशा निगेटिव खयाल आते हैं आप बेबजा की उल्जुनों में फसे हैं, आपको लगता है कि घर से बाहर निकल जाए, कहीं भाग जाए, मन की सांतिक हो गई है, तो इसका भी मतलब होता है कि घर पर किसी ने कुछ करवा दिया है, कोई कपड़े गायब हो रहे हैं आपके बार बार, तो लोग तंद क्रिया करने के लिए भी ऐसा करते हैं, तो ये तो लक्षन है, आपके उपर कोई भी लक्षन अगर अपलाई हो, तो आपको एक प्रियोग करना चाहिए, इन तमाम प्रिशानियों से बचने के लिए, आप ये प्रियोग लगातार साथ दिन करेंगे, पान का पत्ता मार्केट से खर करना, रात में सोने के पहले इस पान के पत्ते पर सरसों का तेल एक बुंद आगे पीछे लगा लें, यानि पान के पत्ते के सामने साइड और पीछे साइड दोनों साइड आपको सरसों का तेल एक-एक बुंद लगाना है, और रात में सोते समय अपने सिरहने, यानि जहां प्रियोग लगातार साथ दिन करना है हर बार नया पत्ता होगा फिर देखिए चमटकारदा अगर आपको जानकर ये अच्छी लगे तो प्लीज लाइक कर सब्सक्राइब जरूर कीजे और आपके कमेंट्स का भी इंतजार रहेगा कमेंट्स में हर हर महादेब जरूर लिखेगा